चलिए आज कुछ मीठा बना लेते हैं। तो ये देखिए खस्ता खस्ता एकदम चीनी से लटपट शक्कर पारे की recipe, जिसे बनाना है बहुत ज़्यादा आसान। तो नमस्कार, मैं अंकिता और आप सभी का स्वागत करती हूँ मेरी Masti Bhari duniya food channel में। और आप सबसे निवेदन करती हूँ कि प्लीज़ अगर आप लोग मेरी वीडियो में नए हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए इसे बना लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है एक किलो मैदा। तो मैदे को हम एक बड़े से बर्तन में रख लेंगे और हमेशा की तरह जैसे मैंने आपको बताया हुआ है कि घी को आपको गर्म करके लेना है। तो यहाँ पे मैंने छः चम्मच के करीब में घी लिया था, उसको अच्छी तरीके से गर्म कर लिया है। तो हमेशा मैंने आपको हर वीडियो में अपने बताया है कि आपको घी अगर गर्म करके लेंगे तो मोयन अच्छा लगेगा और जो है खस्तापन जो रहेगा वो लंबे टाइम तक बरकरार रहता है। ऐसा आप एक बार करके ज़रूर देखिएगा। तो अब अच्छी तरीके से इसको कम से कम पाँच से छः मिनट तक मोयन लगा लेंगे हम। पाँच से छः मिनट के समय में आपको अच्छी तरीके से रगड़ रगड़ के इसको मोयन देना है। उसके बाद जब आपके हाथों में ये बंधने लगे ना तो फिर आप समझ जाइए कि मोयन लग चुका है। लेकिन क्या होता है कभी कभी फटाफट से भी लग जाता है तो इसका मतलब ये नहीं कि मोयन लग गया है, उसको पाँच से छः मिनट तक तो आपको मसलना ही है। अब यहाँ पे एक चम्मच मैंने बेकिंग सोडा डाला है, आप बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा कुछ भी ऐड कर सकते हैं इसमें। और उसके बाद मैंने गुनगुना पानी लिया है, जो हमेशा मैं बताती हूँ आपको। तो अब मैं क्या करूँगी, इस गुनगुने पानी से हल्का हल्का सा बस आटे को ऐसे लपेट लेना है आपको, अच्छी तरीके से नहीं गूंथना है, मतलब एकदम सॉफ्ट आटा गूंथ के नहीं तैयार करना है आपको, बस आपको आटे को लपेट लेना है। तो मैं दिखाती हूँ आपको, देखिए आटा कैसा है। मैंने इसको बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं करा है, बस ऐसे ही आटे का मैंने को बांध कर डो लगा लिया है एक। अब इसको मैं ढक के रख देती हूँ थोड़ी देर के लिए। अब आधे घंटे बाद मैंने इसको फिर लिया, उसको हल्का सा फिर मैंने रगड़ दिया हाथों से। अब क्या करना है, एक बड़ी बड़ी सी लोई लेनी है आपको, मतलब देखिए इतनी बड़ी बड़ी सी लोइयाँ ले ली है मैंने, गुड़ के बराबर बड़े वाले जो गुड़ होते हैं उसके साइज़ का। उसके बाद इसको ना बेल दीजिए आप, बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलना है आपको, थोड़ा मोटा ही रखना है इसकी थिकनेस को। जैसे मोटी वाली रोटी होती है ना जो हमारे गाँव में बनती है चूल्हे वाली, उसी साइज़ का रखना है आपको। देखिए अब इसके बाद क्या करना है आपको, इसको पतले पतले कट कर लेने हैं। उसके बाद इसको इधर से लंबा लंबा कट करने के बाद अब इसके छोटे छोटे पीसेस कर लीजिए आप, जैसा आप करना चाहते हैं उसी टाइप का आप इसको पीस करिए। ये एकदम आपके ऊपर डिपेंड करता है। ये देखिए कितना मोटा इसकी थिकनेस है, मैंने आपको दिखाई, उसी टाइप का मोटा ही आपको इसको रखना है। अब सारे को ऐसे आपको कट कर लेना है, जिस तरीके से मैंने मोटा मोटा कट किया है। आप इससे भी मोटा कर सकते हैं, पर आपको मैं एकदम दुकान जैसा बता रही हूँ, जैसे हलवाई लोग बनाते हैं ना, इतना ही मोटा रहता है वो। आटे का डो बहुत सॉफ्ट बिल्कुल नहीं लगाना है और फटाफट से इसको बेल लेना है और फटाफट से इसको कट कर लेना है। है ना, बहुत इजी तरीका। और आपका ना जो खस जो shakarpara बनेगा वो इतना ज़्यादा टेस्टी बनेगा, इतना क्रंची बनेगा कि लंबे टाइम तक इसका जो क्रिस्पनेस है ना वो बरकरार रहेगा। अब आपको फटाफट से इसको इस तरीके से कट कर लेना है, जितना बड़ा चाहें, जितना लंबा चाहें, जितना मोटा चाहें आप इसका सेप कर सकते हैं।
देखिए, दोबारा मैं आपको दिखा चुकी हूँ कि कितना मोटा इसका थिकनेस है। तेल को बहुत ज़्यादा गर्म नहीं रखना है। अब इसको फटाफट से आप इसमें डाल दीजिए और फ्लेम को एकदम मीडियम करके आपको इसको तलना है। बहुत हाई फ्लेम पे आपको इसको नहीं तलना है। तो कोई भी चीज़, जैसे जब कोई भी हम चीज़ बनाते हैं जिसको कुरकुरा और क्रिस्पी करना रहता है तो हमें फ्लेम को हमेशा मीडियम रखना होता है। जैसे गुझिया बना लीजिए, सेवड़ा बना लीजिए, कोई भी ऐसी चीज़ होती है, समोसे वगैरह कुछ भी बनाओ, फ्लेम को मीडियम रखना चाहिए आपको। तो मीडियम फ्लेम पे आप इसको अच्छी तरीके से फ्राई करिए कम से कम पाँच से छः मिनट तक। जब इसका कलर आपको लगे कि थोड़ा चेंज हो रहा है तो आप इसको निकाल लीजिए। तो अब देखिए, अब इसका कलर जो है धीरे धीरे चेंज हो रहा है, ये लेयर वाली बन रही है। अपने आप से ये इतना ज़्यादा कुरकुरा, इतना ज़्यादा क्रिस्पी है कि अपने आप ही ना ये देखिए किस तरीके से कितना परतदार बन रहा है ये। मैं नज़दीक से आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए इतने इतने पे ही हम इसको निकाल लेंगे, क्योंकि अभी ये गर्म है ना तो थोड़ा सा हम निकालने के बाद ही इसका कलर चेंज होगा। अभी ये गरम गरम है तो थोड़ा और पकेगा ये। तो अब हम क्या करते हैं, एक बैच को निकाल लेते हैं, सेकंड बैच को इसमें और डाल देते हैं। और फ्लेम को याद रखिए कि आपको मीडियम फ्लेम पे इसको पकाना है, बहुत ज़्यादा घाई नहीं करनी है, बहुत ज़्यादा जल्दबाजी नहीं करनी है आपको। धीरे धीरे स्लोली स्लोली इसको बनाइए और एकदम मीडियम फ्लेम पे इसको फ्राई करिए। जितना ज़्यादा आप इसको फ्लेम कम करके इसको फ्राई करेंगे, उतना ज़्यादा ये अंदर से कुरकुरा, क्रिस्पी और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तो बस इसी तरीके से आपको इस सेकेंड बैच को भी निकाल लेना है। और आप लोगों से एक बार और निवेदन करती हूँ कि अगर आप लोग मेरी वीडियो में नए हैं तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिए। और आप लोगों को मेरी वीडियो में कहीं कमी दिखती है तो प्लीज़ वो भी कमेंट करके बताइए। तो यहाँ मैंने ले लिया है ना, एक किलो गुड़ था सॉरी एक किलो आटा था, तो इसलिए मैंने यहाँ पे ढाई सौ ग्राम चीनी लिया है। अब उसी बर्तन से मैंने डेढ़ कटोरी चीनी ली थी, उसी से मैंने आधी कटोरी इसमें पानी ऐड कर दी। पानी ऐड करने के बाद हम क्या करेंगे ना इसको, अब इसकी हम चाशनी बनाएँगे। तो इसको चीनी को मेल्ट होने तक आपको पकाना है, मतलब एकदम सिंपल सी चाशनी बनानी है, एक तार वाली, जैसे लगे कि एक तार बंधने लगा है उसमें, तो आपको फटाफट से गैस के फ्लेम को बंद कर देना है। तो यहाँ चीनी देखिए लगभग लगभग हमारा मेल्ट हो चुका है लग रहा है, तो थोड़ा सा हम इसको और पका लेंगे। और इसका एक देखिए एक तार की चाशनी बनने लगी है, एकदम परफेक्ट चाशनी हमारी बनके तैयार हो गई है। तो अब इसी इसी स्टेज पे हम क्या करेंगे ना, हम जितना हमने खुरमा बना के रखा था, मतलब जितना शक्कर पारा वो बना के रखा था, उसे इसमें ऐड कर देंगे। गैस के फ्लेम को बंद कर दीजिए। अब अब गैस के फ्लेम को बंद करके इसको कंटिन्यूसली चलाते रहिए। जितना आप चलाएंगे, जितना ये ठंडा होता जाएगा ना, चीनी की जो लेयर है वो एक के ऊपर कोट होती जाएंगी इनके, और ये एकदम अच्छी तरह से परफेक्ट शक्कर पारा बन के आपका तैयार हो जाएगा। तो जितना ये ठंडा होता रहे आपको चलाते रहना है इसको। जब आप चलाते रहोगे ना तो शक्कर जो है, चीनी जो है, पर, परत दर परत, परत दर परत उसके ऊपर चढ़ती जाएंगी। तो आप इसी तरीके से इसको चलाते रहिए। और आप देखिए अभी धीरे धीरे ठंडा हो रहा है, तो देखिए इसका कलर चेंज हो रहा है, ये शक्कर एक के ऊपर एक कोट होता जा रहा है और एकदम दुकान जैसा, हलवाई जैसा हमारा शक्कर पारा बनकर तैयार हो गया है। तो हमारे गांव में इसको खुरमा कहते हैं, आपके यहाँ क्या कहते हैं वो भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आप लोग को मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई है तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो आप देखिए ये देखिए कितना सुंदर सा कलर आ रहा है। अब धीरे धीरे अभी अभी बहुत गर्म है ये धीरे धीरे ठंडा होता जाएगा। जिस तरीके से ठंडा होता जाएगा, उस तरीके से इसका कलर चेंज होता जाएगा। एकदम दुकान जैसा कलर आ जाएगा, एकदम कुरकुरा, एकदम क्रिस्पी, एकदम खस्ता सा हमारा खुरमा बन के तैयार हो जाएगा। थोड़ा सा हम इसको झटक पटक देते हैं और उसके बाद क्या करते हैं, देखिए, दिख रहा होगा आपको कि दुकान जैसा एकदम बन के तैयार हो गया है ना। देखिए, कितना अच्छी तरीके से कोट हुआ है चीनी एक दूसरे के ऊपर, कितना टेस्टी सा बनके तैयार हो गया है। तो इसे आप क्या कर सकते हैं, महीने, दो महीने छः महीने इसको स्टोर करके रखिए, किसी ऐसे डिब्बे में बंद करके रखिए जिसमें हवा पानी बिल्कुल ना आए और ये महीनों चलने वाली रेसिपी बनके तैयार हो गई है।